देखिए, Arvind Kejriwal जी जिस प्रकार से भ्रष्टाचार के आरोप में घिरे हैं और हमें और दिल्ली को हैरानी ये है कि दिल्ली के लोग सोच रहे हैं कि इनके पास कोई जवाब क्यों नहीं है। ये तो बड़े बोलने में बड़े ही वीर माने जाते थे। पहली बार ऐसा लग रहा है कि जो शराब घोटाले का आरोप लगा है उसमें Arvind Kejriwal जी की घिग्घी बंध गई है। और ये तभी होता है जब कोई व्यक्ति उस भ्रष्टाचार में लिप्त होता है। बहरहाल कानून अपना कार्य कर रहा है। मेरा पूरा विश्वास है कि इस देश के प्रत्येक नागरिक को लॉ अबाइडिंग होना चाहिए, कानून का पालन करना चाहिए। आरोप आते हैं जाते हैं, अगर कोई सत्य है तो उसको प्रश्नों का जवाब देना चाहिए जो जांच एजेंसियां करती हैं। लेकिन इसकी जगह Arvind Kejriwal जी इस समय लगातार कोशिश कर रहे हैं किसी तरह हमारे प्रति सहानुभूति आए, आई नहीं रही है। दिल्ली नफरत करने लगी है Arvind Kejriwal जी से, पानी के मुद्दे पे, डीटीसी के मुद्दे पे, जमुना जी के मुद्दे पे, यहाँ गरीबों के कल्याण के मुद्दे पे, राशन कार्ड के मुद्दे पे, ये सब पे, शिक्षा के मुद्दे पे, स्वास्थ्य के मुद्दे पे। तो अब Arvind Kejriwal जी रोज कुछ न कुछ बहाने लेके आते हैं और शाम तक ढुप उसी में गिर जाते हैं। भारतीय जनता पार्टी कभी भी भ्रष्टाचारियों की तरफ आंख उठाकर देखती भी नहीं कि वो अपने पास आए या ऐसा सोचना, ये भारतीय जनता पार्टी की बड़ी तौहीन है।
Arvind Kejriwal ने कहा है कि भाजपा ने उन्हें ज्वाइन करने का ऑफर दिया था कि आ जाओ केस खत्म कर देंगे।
अरे पुलिस जाती है तो नोटिस नहीं लेते हैं कि सबूत दीजिए, वो तो नहीं करते हैं।
मुझे इसमें कोई भी आश्चर्य नहीं होता है। भारतीय जनता, बिहार में अभी आपने देखा ही है क्या हुआ है, जिसके लिए कहा था कभी उनके लिए दरवाजे खुले नहीं हैं, सबसे पहले दरवाजे भारतीय जनता पार्टी ने खोले हैं। और जो जो जिन जिन के ऊपर ed के चार्जेस हैं, जैसे ही उन्होंने पल्ला बदला है और भारतीय जनता पार्टी में गए हैं, ed के नोटिस आना बंद हो गए, ed के छापे पड़ने बंद हो गए, उनके करप्शन केसेस खत्म हो गए, वो वॉशिंग मशीन में धुल गए। आप महाराष्ट्र में नारायण राणे को देखिए, आप महाराष्ट्र में आ, आ, इनको देखिए प्रताप सरनायक को, आप महाराष्ट्र में एकनाथ शिंदे को देखिए, आप महाराष्ट्र में अजीत पवार जी को देख लीजिए। सत्तर हजार करोड़ का घोटाले का इल्ज़ाम हमने नहीं लगाया था, स्टेज पे एक स्टेज पे खड़े होकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा था। तो आ, मैं फिर से दोहराऊंगी कि जो जो लोग इनके पास आते हैं, जिनको ये चुप कराने की कोशिश करते हैं या अपनी तरफ लेने की कोशिश करते हैं, उनके लिए सौ खून माफ़ हैं। और जो कह रहे हैं मुझे बिल्कुल भी उसका आश्चर्य नहीं होता।
सर, ed समन की बात है तो Arvind Kejriwal कहते हैं कि मुझे bjp की तरफ से ऑफर आया है कि मैं bjp ज्वाइन कर लूँ। और।
ये सब झूठ बोल रहे हैं जी, वो झूठ बोल रहे हैं। वो जो शराब का जो मामला है उसमें वहां तक तार जा रहे होंगे, इसलिए एजेंसी उनकी उनसे भी जांच कर रही है। अदरवाइज जो कोई आदमी उनका प्रमुख आदमी, उनके मंत्री इतने दिनों से आप देख रहे हो जेल में, कोर्ट में क्या वो जा नहीं रहे हैं? कोर्ट में वो पैरवी करते हैं, उनके अच्छे अच्छे वकील पैरवी करते हैं। इसका मतलब मामला गंभीर है, इसलिए कोर्ट जो कह रहा है अभी गंभीर मामला है।